जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। सुर्खियों में रहना किसको पसंद नहीं होता, खासतौर पर तब जबकि वो पॉलिटिक्स के आसपास घूम रहा हो। ऐसे में राकेश टिकैत की एक बार फिर से जिक्र हुआ है, लेकिन इस बार उनका जिक्र किसी अच्छे कारण से नहीं हुआ बल्कि कुछ गलत कारणों से हुआ है। दरअसल उनके चेहरे के ऊपर एक शख्स ने स्याही फेंक दी। स्याही फेंक कर उनका मुंह काला कर दिया एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, जिसके बाद राकेश टिकैत ने आरोप लगाया कि भैया स्थानीय पुलिस का किया धरा है, मतलब कि उन्होंने सही तरीके से इंतजामात नहीं किए, इन चीज़ों को रोकथाम में वो लोग विफल रहे हैं। और आरोप उन्होंने कुछ विपक्षी नेताओं के लोगों के ऊपर भी लगाए हैं। दरअसल वहाँ पर जब वो किसी चीज़ को लेकर बात कर रहे थे तब वहाँ पर लोगों में आपस में बहस हो गई और उसके बाद इस तरह का कदम उठाया गया। bengaluru में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे राकेश टिकैत पर न सिर्फ काली स्याही फेंकी गई बल्कि माइक उठाकर शख्स ने उनकी पिटाई भी कर डाली। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। वीडियो में देखा जा सकता है कि मीडिया को संबोधित करने बैठे राकेश टिकैत के पास अचानक से एक व्यक्ति आता है और उनके सामने मेज पर रखी माइक को उठाकर उनके सिर पर दे मारता है। हालांकि इसके बाद राकेश टिकैत के समर्थक उस पर भिड़ जाते हैं। वीडियो में देखा जा सकता है कि किसान नेता के समर्थक उस शख्स की पिटाई करने लगते हैं, जिससे कि वो नीचे गिर जाता है। हालांकि इस दौरान एक दूसरे व्यक्ति आ धमकता है और राकेश टिकैत के चेहरे पर स्याही छिड़क कर उनका चेहरा काला कर देता है। राकेश टिकैत की माई के माई के हुई पिटाई की लोग कड़ी निंदा कर रहे हैं। इस मामले में कर्नाटका पुलिस ने 3 लोगों को हिरासत में लिया है और उनसे पूछताछ भी चल रही है। एक दूसरा वीडियो जो कि वायरल हो रहा है उसमें लोगों को कार्यक्रम में एक दूसरे पर कुर्सियों से हमला करते हुए भी देखा जा सकता है। टेलीविजन माइक से राकेश टिकैत को पीटा गया। इस दौरान मोदी मोदी के भी नारे लगाते हुए सुना जा सकता है। तीनों हमलावरों को किसान नेताओं ने पकड़कर पुलिस के हवाले कर दी। तीनों को हाई ग्राउंड्स पुलिस थाने में जांच पड़ताल के लिए लेकर जाया गया है। कार्यक्रम के आयोजकों का कहना है कि एक दिन पहले प्रशासन को आयोजन की सूचना दे दी गई थी। कर्नाटक की राजधानी bengaluru में राकेश टिकैत पर काली स्याही फेंकी गई है। हाल ही में भारतीय किसान यूनियन ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया था, जहां rakesh tikait bku के राष्ट्रीय प्रवक्ता बनकर बैठे हुए थे। संगठन के अध्यक्ष की कमान उनके बड़े भाई नरेश टिकैत के पास थी। राकेश टिकैत सोमवार 30 मई को bengaluru में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले थे और कार्यक्रम के दौरान जमकर हंगामा और मारपीट भी हुई। राकेश टिकैत ने इसका आरोप भी भाजपा पर ही लगा दिया है। उनका कहना है कि ये सब सरकार की मिलीभगत से हुआ है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही एक व्यक्ति वहां पर आ धमका और उसने स्याही फेंक राकेश टिकैत का चेहरा काला कर दिया। उस व्यक्ति ने वहां से भागने की कोशिश भी करी, लेकिन राकेश टिकैत के समर्थकों ने उसे पकड़ लिया और उसकी पिटाई कर दी। राकेश टिकैत ने इसके ऊपर कहा कि ये सब सरकार की साजिश है। बता दें कि कर्नाटका में बसवराज बोम्मई के नेतृत्व में भाजपा की सरकार है और राकेश टिकैत ने आरोप लगाया कि राज्य सरकार ने वहां उनके लिए सुरक्षा की कोई व्यवस्था नहीं करी थी। उन्होंने कहा कि सुरक्षा की जिम्मेदारी सरकार और पुलिस की होती है। उनके समर्थकों ने वहां इस घटना के बाद जमकर बवाल भी काटा। किसान नेता युद्धवीर सिंह भी इस दौरान उनके साथ मौजूद थे। दोनों किसान नेता एक स्थानीय चैनल के स्टिंग खुलासे को लेकर सफाई देने आए थे। असल में कर्नाटका के किसान नेता कुडली चंद्रशेखर को पैसे मांगते हुए कैद कर लिया गया है, जिस बाबत सफाई देने के लिए किसान नेता वहां पहुंचे थे और उसी समय उसी दौरान इनके साथ इस तरह का कांड हो गया, जो कि कहीं से कहीं तक भी भाई इमेज के लिए तो अच्छा है नहीं, क्योंकि इस तरह की तस्वीरें फिर हमेशा के लिए सोशल मीडिया पर कैद हो जाती हैं। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।